YouTube पर quality content की कमी नहीं है बस उन्हें परकने में समय लगता है ऐसे में higher mathematics पर वीडियो ढूनना और भी मुश्किल चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियो लाता रहूं Now let's begin Hello friends, welcome back to another video of this playlist Make sure that you have watched our previous video In the previous video में हमने देखा था How we can find the solution of non-homogeneous Volterra integral equation of second kind हमने different methods भी देखे थे जैसे की Adomian decomposition method क्या होता है Noise term phenomena क्या होता है Series solution method क्या होता है इन सब method की मदद से हमने find क्या था Solution of non-homogeneous Volterra integral equation उन सब पर मैंने already video बना रखा है इसके just previous video में हमने देखा था कि successive approximation method होता क्या है और इसी topic पर based हमने एक example solve क्या था तो आज इस video में हम क्या करने वाले है हम यहाँ पर एक solution find करेंगे This integral equation यह जो आप देख रहे हो यह है मेरे पास non-homogeneous Volterra integral equation इसका हम find करेंगे solution By using successive approximation method यहाँ पर हम ज्यादा deep में नहीं जाएंगे सीधा हम इसका solution देखेंगे हम यहाँ पर कोई method नहीं देखेंगे कैसे हम इसको करने वाले है क्या steps होंगे ज्यादा descriptive part नहीं देखेंगे सीधा बढ़ते इसके solution की तरफ तो यह आप देख सकतो यह मेरे पास एक non-homogeneous voltair and integral equation of second kind तो इसका solution निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको standard form से compare करके standard terms ठीक लेंगे जैसे की f of x क्या होगा बात करूं मैं lambda की तो lambda हो जाएगा minus 1 अगर मैं बात करूं kernel की जिसे k of x tc denote करते है वो हो जाएगा t minus x ठीक है और सबसे पहले step इसका होता है आपको लेना पड़ता है assume करना पड़ता है u not of x is some real valued function इसके just previous video में मैंने वहाँ पे 0 लिया था मैंने आपको यह भी बता था कि 0 एक convenient way है most of the time हमको 0 assume करेंगे तो answer जल्दी आ जाएगा यहाँ पे मैं 0 assume नहीं करूंगा यहाँ पे हम assume करेंगे u not of x is 1 आप जो चाहे वह real valued function ले सकते हो constant भी ले सकते हो इस बार मैं आपको u not of x equals to 1 लेकर आपको answer दिखाऊंगा कि हाँ इससे भी answer आता है इसलिए मैंने आपके 1 लिया है तो चलो उसका solution अभी निकालेंगे तो सबसे पहले हमें क्या करना है u not of x find कर देना है मतलब assume करना है जो कि हमने कर लिया इसके बाद हम find करने वाले first approximation first approximation is given by f of x plus lambda times integration 0 to x k of x t k of x t into u not of t dt तीए तीए आपको पता होना चाहिए अगर मैं बात करो second approximation के लिए तो सेम ऐसी बनेगा f of x plus lambda times integration 0 to x k of x t but यहापे u2 है तो u2 के लिए u1 आएगा u1 है तो u1 के लिए u not आएगा अगर मैं बात करो u5 के लिए तो u5 के लिए same ऐसी रहेगा but यहापे u not है यहापे u5 के लिए u4 आजाएगा u 100 of x को बलू तो यहापे कितना आएगा u 99 of t आजाएगा तो इसका previous one जो भी हम निकालते जाएगे with the help of previous one हम next term find कर सकते है next approximation find कर सकते है तो सारी values इसमें put कर देते है f of x है 1 plus minus 1 integration 0 to x k of x t है simply t minus x u not of t but u not of x है हमारे पास simply x की जगह पे t replace कर देंगे फिलाल यहां पे x का term नहीं है जो है वहां पे constant है constant as it is आ जाएगा dt अब यहां पे put कर देंगे 1 minus integration 0 to x t minus x simply इसका integration ही निकाल देते है तो हमें क्या मिल जाएगा t का integration आपको पता है जो की हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा है यहां पे 1 minus x square by 2 minus x into x t की जगह पे x put करना है x square बन जाएगा minus lower term lower limit lower limit हम put करेंगे तो यह term भी 0 हो जाएगा यह term भी 0 हो जाएगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा यह जो जो जाएगा जाएगा आएगा कर बंगा यह जाएगा झाल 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 आया है तो लाइक डिसलाइक जरुर कीजे गया ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है कमेंट कीजे शेर कीजे और सबसे जरुरी बाद चैनल को सबस्क्राइब कीजे ठैंक यू सो मच लव यू टेक केर बाई बाई